ललित नरायन मितला विश्विद्याले के शनातक प्रतम खंड़ सत्र दुहजार एकीस चौबीस में नामांकित छाचात्राव की परिच्छा बुद्वार से जिले के दस केंद्रों पर सुरुवात की गई है। कारण तोरे दिन वहन चालक और राहगीर जाम में रेंगते रहें। चालकों ने बताया कि वह कई घंटों से जाम में फसे हुए हैं लेकिन पुलिस प्रसासन अपने करतब को भूल कर गहरी निंद में सोई हुई है। पर आने में देरी भी हो जाती है, जिससे परिछा में सामिल होने से बंचित भी हो सकते हैं। इसलिए जिला प्रसासन और महाविध्याले प्रसासन को इस पर ध्यान गेना चाहिए। बताएं यहां जो जाम लगा हुआ है, किस चीज का जाम है। पार्ट वन का एक्जाम हो रहा है, तो जाम किस तरह से लगा हुआ है, क्यों लगा हुआ है। बिजारते से वता है, यहां पर कम से कम पार्किन होना चाहिए, जैसे पार्किन नहीं है, तो इसका गारी भी यहां इस रोट से बस भी जाता है। बाइपास होने के नाते बस भी इसी रोट से गुजरती है। इसके वएसे परसानी जी होता है, और बिल्यारती लोग को भी देख हो जाता है। मतलब LMNU के तरह तहत यह एक्जाम करवाया जा रहा है, तो क्या LMNU को इसके लिए अलग से विवस्था करनी चाहिए। ताकि जो परिक्षार्थी है उनके अभी भावक आते हैं उनको छोड़ने लेने, उनका जो गारी है उनके पार्किंग के लिए अलग से विवस्था होनी चाहिए। तो उस तरह का विवस्था यहां नहीं है। तो जाम में घंटो गारी फसा हुआ है, उसी वज़ा से। तो यहां एक जाम हो रहा है, तो परसासन को क्या चाहिए थालक से विवस्था करने के लिए। कि यहां गारी लगाने की विवस्था नहीं है। जो प्रेक्ट जो बनवाए ना सरकार का कामवाना है। तो यहां बराबर होता है या आज एक्जाम है इसके वज़ासे हो रहा है। आप हमारे मदुबने न्यूस को फेज़ूक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। यूटूब से देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाना ना भूले।